आज का वीडियो शॉर्ट और सिंपल रहने वाला है, ज्यादा हम इधर उधर की बातें करेंगे नहीं, सीधा पॉइंट पे आएंगे। जो जो बातें मेरे को बोलनी है वो क्लियरली मैं बोलने वाला हूँ, ठीक है, बिना किसी फिल्टर के। तो अभी अभी रिसेंटली free fire कम्युनिटी में एकदम बवाल सा मच गया है, एकदम तहलका सा मच गया है। और ये जो तहलका मचाया है ये अपने tsg Ritik भाई ने मचाया है। और मेरे बहुत सारे सब्सक्राइबर्स मुझसे ये बात पूछ रहे थे कि यार जसवंत भाई, tsg Ritik भाई के वीडियो पे आपका क्या ओपिनियन है, आप क्या इसके बारे में बोलना चाहते हो। और मेरे सब्सक्राइबर्स मेरा ओपिनियन क्यों मांग रहे हैं इसके ऊपर, वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। तो आप लोगों को पता होगा कि रिसेंटली अभी अभी मेरा जो है we badge remove हुआ है और बहुत सारे लोगों के मन में ये डाउट चल रहा था कि मेरा we badge free fire वालों ने रिमूव करा है या मैंने खुद ने उनका पार्टनर प्रोग्राम लीव करके अपना we badge हटवाया है। अब वैसे तो मैं ये चीज पहले ही क्लियर कर चुका हूं कि free fire वालों ने उनके पार्टनर प्रोग्राम से मुझे रिमूव नहीं करा है, मैंने खुद ने सामने से उनका ग्रुप लीव करा है और मैंने उनको मैसेज करके ये बोला था कि मेरा we badge remove कर दो मेरी आईडी से। और बहुत सारे बंदे इस बात को जान के एकदम हैरान हो गए थे। और ये बात हैरान कर देने वाली इसलिए थी क्योंकि we badge लगने से बहुत सारे फायदे होते हैं, सबको ये बात पता है। और बहुत सारे यूट्यूबर्स का ये ड्रीम होता है कि उनकी आईडी पे we badge लगे, उनकी गेम में एक अलग पहचान बने। और we badge लगने से बहुत सारे फायदे भी होते हैं। हमारी आईडी में फ्री में डायमंड्स आते हैं, ठीक है, दस से पंद्रह हजार, बीस हजार, तीस हजार डायमंड्स आते हैं। आपके सब्सक्राइबर्स के अकॉर्डिंग, आपके जितने भी सब्सक्राइबर्स हैं उसके अकॉर्डिंग आपको जो डायमंड दिए जाते हैं। और हर महीने गेम में जो इवेंट्स आते हैं और गेम में जो आइटम्स आते हैं, जो इवेंट्स में आइटम्स आते हैं, वो आइटम्स आपके आईडी पे पहले ही भेज दिए जाते हैं जिनके आईडी पे we badge लगा होता है। तो बहुत सारे बंदे इस बात को जान के हैरान हो गए थे कि मैंने क्यों पार्टनर प्रोग्राम लीव करा, क्यों अपना we badge हटवाया। तो इसमें हैरान होने वाली बात कोई भी नहीं है भाई। मैं आप लोगों को बताता हूं कि मैंने पार्टनर प्रोग्राम लीव क्यों करा और आप लोग भी मेरी बातों से एग्री करोगे, मैं इस बात की हंड्रेड परसेंट गारंटी देता हूं। अब जो भी मेरे सब्सक्राइबर्स मुझे Instagram पे फॉलो करते हैं उनको ये बात पता ही होगी कि ऋतिक भाई अभी जो रिसेंटली वीडियोस बना रहे हैं ना free fire इंडिया के एम्प्लॉयज के अगेंस्ट में, वैसा वीडियो मैं ऑलरेडी उनसे पहले बनाने वाला था, उनसे पहले ही मैं बनाने वाला था। और मैंने Instagram पे स्टोरी भी पोस्ट करी थी कि मैंने पार्टनर प्रोग्राम छोड़ दिया free fire का, मेरा we badge remove क्यों हुआ, इसके ऊपर मैं एक प्रॉपर वीडियो लाने वाला हूं। और free fire की जो अंदर की चीजें होती हैं, जो पार्टनर प्रोग्राम होता है, उसको तरीके से एक्सपोज करने वाले हैं हम। तो मैं वो वीडियो पिछले संडे को अपने चैनल पे अपलोड करना चाहता था, लेकिन मेरी उस वीडियो की ऑडियो फाइल डिलीट हो जाने की वजह से अनफॉर्चुनेटली मैं उस वीडियो को अपलोड नहीं कर पाया। और मैंने एक छोटा सा लाइव करके अनाउंस कर दिया था कि अगले संडे को अभी मेरा वीडियो आएगा तो आप लोग जरूर देखना। लेकिन संडे आने से पहले, मेरे इस वीडियो के आने से पहले ही ऋतिक भाई के वीडियो आना शुरू हो गए। और भाई मैं मजाक से हटके बोल रहा हूँ भाई, कसम से बहुत ज्यादा खुशी हुई मेरे को ये देख के कि चलो कोई तो एक बड़ा यूट्यूबर है जो free fire के अगेंस्ट में खड़ा होने को तैयार है। क्योंकि पता है भाई क्या होता है, मैं आप लोगों को बताता हूं, अगर कोई छोटा यूट्यूबर इनके अगेंस्ट में बोलता है ना, अगर कोई छोटा यूट्यूबर इनके अगेंस्ट में बोलता है, इनके इनको एक्सपोज कर देता है ना, तो ये लोग उस यूट्यूबर के चैनल पे स्ट्राइक मार के उसका मुंह वहीं पे दबा देते हैं। और बड़े क्रिएटर्स तो इनकी चाटुगिरी करते रहते हैं, चाटुगिरी करने से ही फुर्सत नहीं मिलती है, तो वो इनके अगेंस्ट में क्या ही बोलेंगे। और मुझे ये देख के बहुत अच्छा लगा कि कम्युनिटी में कोई तो बड़ा यूट्यूबर, कोई तो पुराना यूट्यूबर ऐसा है जो आज भी जनता के साथ में खड़ा रहता है, जनता के सपोर्ट में खड़ा रहता है। तो फुल सपोर्ट है भाई अपने ऋतिक भाई को। और भाई जो भी भाई वीडियो बना रहा है भाई, मैं फुल्ली एग्री करता हूं भाई की बातों से। ऋतिक भाई अपनी वीडियोस में जो जो बातें बोल रहे हैं ना भाई, कसम से बता रहा हूं भाई, मैं एक एक बात से स्ट्रांगली एग्री करता हूं, एक एक बात से। मतलब ऋतिक भाई ने अपनी वीडियो में एक एक शब्द एक एक लाइन जो बोली है ना, मैं एक एक शब्द एक एक लाइन से हंड्रेड परसेंट एग्री करता हूं। एक बात से बस एग्री मैं नहीं करता हूं, वो मैं अपनी अगली वीडियो में बताऊंगा कि मैं ऐसी कौन सी एक बात है जिससे मैं एग्री नहीं करता हूं, वो मैं अगली वीडियो में बताऊंगा, इस वीडियो में नहीं बताऊंगा वरना ये वीडियो बहुत ज्यादा बड़ी हो जाएगी। चलो भाई ये बात तो हो गई ऋतिक भाई के सपोर्ट के बारे में, लेकिन अब ये बात जो मैं बोलने वाला हूँ ये बहुत ज्यादा सीरियस बात है, ठीक है। इस चीज को जो लोग समझ जाए अच्छी बात है, जो लोग ना समझे तो अच्छी बात है। भाई मुझे पता है ये लाइन ये बात बोलने से मुझे बहुत ज्यादा हेट पड़ने वाली है, लेकिन फिर भी मैं ये बात बोलूंगा, बहुत ज्यादा हेट पड़ेगी, मेरे को पता है मुझे बहुत ज्यादा हेट पड़ेगी। ये बात मैं जो बोल रहा हूँ इस बात को सुनने के बाद बहुत सारे लोग मेरे से नफरत करेंगे, लेकिन बहुत सारे जो समझदार जो मैच्योर ऑडियंस है वो मुझे इस बात पे सपोर्ट करेगी। देखो भाई ये चीज मैं पहले क्लियर कर देता हूँ, मेरे को किसी भी यूट्यूबर से कोई पर्सनली हेट नहीं है, किसी भी यूट्यूबर से मेरे को कोई दुश्मनी नहीं है। तो भाई बात यह है, सिंपल सी बात है, जितने जल्दी आप ये बात समझ जाओ ना उतना ही अच्छा है आपके लिए कि आपके जो फेवरेट बड़े बड़े यूट्यूबर हैं, जिनके पांच पांच छह छह मिलियन सब्सक्राइबर्स, जिनके दस दस मिलियन सब्सक्राइबर्स हैं, जो आपके फेवरेट यूट्यूबर्स हैं जिनको आप बहुत ज़्यादा मानते हो, अपनी इंस्पिरेशन मानते हो, आपके जो फेवरेट है ना भाई, वो कभी भी आपके साथ में खड़े नहीं होंगे, कभी भी आपके सपोर्ट में खड़े नहीं होंगे। अगर आपको ये लगता है कि भाई वो आपको जो है आ, किसी एक लाइव स्ट्रीम में उन्होंने बोल दिया कि हाँ भाई ऋतिक भाई के हम सपोर्ट में है पूरा, आपको ये लगता है कि उन्होंने एक बार ये बोल दिया तो भाई वो ऋतिक भाई के फुल सपोर्ट में नहीं है भाई। कहीं ना कहीं जितने भी free fire के बड़े बड़े यूट्यूबर्स हैं जो पार्टनर प्रोग्राम में हैं, वो बिल्कुल भी free fire इंडिया के एम्प्लॉयज के अगेंस्ट में नहीं बोलेंगे। क्यों नहीं बोलेंगे? क्योंकि जिनके पांच से छह मिलियन सब्सक्राइबर्स होते हैं, दस दस मिलियन सब्सक्राइबर्स होते हैं, उनको काफी हाई अमाउंट पे करते हैं गरेना वाले। इतना हाई अमाउंट की आप लोग सोच भी नहीं सकते हो। अगर आप लोगों ने ये सुन लिया ना तो आप लोग भी बोलोगे भाई मुझे ऐसा अमाउंट मिलने लगे ना, मुझे इतने पैसे मिलने लगे ना, तो मैं तो उनका गुलाम बन के रहूंगा। तो सीधी सिंपल सी बात है, गरेना वाले बहुत हाई अमाउंट पे करते हैं बड़े बड़े यूट्यूबर्स को। That's why जो है वो अपने मुंह पे ऐसी पट्टी लगा लेते हैं, और अगर कभी कभी बोलते भी है ना तो थोड़ा बहुत बोलते हैं और बाकी चीजों को जो है वो इग्नोर ही करते हैं। बस ये बोल देते हैं कि भाई मैं इन सब चीज़ों में नहीं पढ़ना चाहता, मैं इन सब चीज़ों से दूर रहता हूँ, मैं अपने काम पे फोकस करता हूँ, मैं कंटेंट बनाने फोकस करता हूँ, मैं ये करता हूँ, मैं वो करता हूँ। नहीं भाई, वो जनता के साथ में कभी खड़े नहीं होंगे। ये चीज जितना जल्दी समझ जाओ समझ जाओ। बाकी आपकी जैसी सोच हो भाई, मैं उसको बदल नहीं सकता। किसी भी यूट्यूबर से मेरे को हेट नहीं है, मैं ये बात पहले ही क्लियर कर देता हूँ। बस इतने दिनों से कम्युनिटी में रह के मैंने जो चीज ऑब्जर्व करी है ना, वो मैं आपको बता रहा हूँ। बड़े बड़े यूट्यूबर्स जनता के साथ में कभी खड़े नहीं होते हैं, वो हमेशा एम्प्लॉयज के साथ में खड़े होते हैं। और एक चीज और, free fire का अगर कोई भी एम्प्लॉय मेरा ये वीडियो देख रहा है तो मैं एक बात बोलना चाहता हूँ, और मेरे को पता है free fire का कोई ना कोई एम्प्लॉय मेरा ये वीडियो जरूर देखेगा, क्योंकि अभी अभी रिसेंटली मैंने उनका पार्टनर प्रोग्राम छोड़ा है, तो उनकी नजर रहेगी मेरे चैनल पे, क्योंकि उनका एक डर रहता है कि भाई ये हमें एक्सपोज ना कर दे। तो मैं free fire के एम्प्लॉयज को एक बात बोलना चाहता हूं, मेरा उनके लिए एक मैसेज है, और free fire के कम्युनिटी के जो न्यूज चैनल्स हैं, प्लीज इस वाले पार्ट को आप लोग जो है थोड़ा सा जो है शेयर कर देना लोगों में। और जो free fire इंडिया के पार्टनर प्रोग्राम के एम्प्लॉयज हैं उनको मेरा ये मैसेज है कि भाई सुधर जाओ, क्रिएटर्स की रिस्पेक्ट करने लगो। अगर आप क्रिएटर्स की रिस्पेक्ट नहीं करोगे ना तो वो दिन दूर नहीं है जो पाकिस्तान के पार्टनर प्रोग्राम के साथ में हुआ है वो इंडिया के पार्टनर प्रोग्राम के साथ में भी हो सकता है। क्रिएटर्स की रिस्पेक्ट करना सीखो, अगर आप क्रिएटर्स की रिस्पेक्ट करोगे तो ही पार्टनर प्रोग्राम रन करेगा। मैं बस ये बोलना चाहता हूं, एक बार सोच के देखो, अगर सारे के सारे free fire यूट्यूबर्स ने एक साथ पार्टनर प्रोग्राम लीव कर दिया तो आपकी जॉब रहेगी क्या? आपकी जॉब ही क्या है? आप क्रिएटर्स को मैनेज कर रहे हो, क्रिएटर्स से काम करवाना आपका काम है। और अगर आप किसी से अपना काम करवाना चाहते हो ना तो वो थोड़ी रिस्पेक्ट से होता है। अगर आप किसी को कोई काम करने को बोल रहे हो ना तो वो थोड़ी इज्जत से बोलना होता है, ऑर्डर नहीं मारना होता है, क्योंकि क्रिएटर आपसे ऊपर है, आप क्रिएटर से ऊपर नहीं हो। इस बात को जितने जल्दी समझ जाओ समझ लेना। और हाँ भाई, free fire इंडिया के सारे के सारे एम्प्लॉयज खराब नहीं है, कुछ कुछ एम्प्लॉयज सही भी हैं। जो सही है मैं उनके लिए सही ही बोलूंगा, जो गलत है मैं उनको गलत ही बोलूंगा, किसी को मैं डिफेंड नहीं यहाँ पे करने वाला। और जो free fire इंडिया के सही और अच्छे एम्प्लॉयज हैं उनको मेरी बात बिल्कुल भी बुरी नहीं लगेगी, लेकिन जो गलत है उनको मिर्ची लगेगी। क्यों? क्योंकि वो गलत है, उनको लगेगा कि मैं उन्हीं के बारे में इस वीडियो में बात कर रहा हूँ, तो ऑब्वियसली बात है मिर्ची लगना तो जायज है। लेकिन जो मैंने ये बात बोली है ना भाई कि सारे के सारे यूट्यूबर्स पार्टनर प्रोग्राम एक साथ लीव कर देंगे तो ये लोग मैनेज किसको करेंगे, ये चीज होना पॉसिबल ही नहीं है। क्योंकि ये जो एम्प्लॉयज है ना, ये क्रिएटर्स के दिमाग से खेलते हैं, क्रिएटर्स को अपने दिमाग पे नचाते हैं और क्रिएटर्स नाचते हैं। कैसे बताता हूं, ये लोग जो है क्रिएटर्स के बीच में फूट डालने का काम करते हैं, क्रिएटर्स को ये लोग जोड़ते नहीं है, क्रिएटर्स में ये लोग यूनिटी नहीं रखते हैं। और आप लोगों ने नोटिस भी करा होगा, अगर कोई एक यूट्यूबर जैसे कि अपने ऋतिक भाई free fire के एम्प्लॉयज के अगेंस्ट में बोल रहे हैं ना, तो ये लोग इनके जो है कुछ इनके चहीते क्रिएटर्स ऋतिक भाई को रिप्लाई कर रहे हैं, ऋतिक भाई के ऊपर सवाल उठा रहे हैं। क्यों? क्योंकि इन लोगों ने ही ये फूट डाली है क्रिएटर्स के बीच में। ये लोग नहीं चाहते कि हम सारे क्रिएटर्स एक हो जाएं, क्योंकि हम सारे क्रिएटर्स अगर एक हो गए ना तो रोना आ जाएगा इनको, और ये लोग रोना चाहते हैं नहीं। और ये चीज जो है ना, ये लोग काफी टाइम से प्लान कर रहे हैं। इनके जो काफी चहीते क्रिएटर्स है ना, उनको ये लोग जो है कुछ स्पेशल बेनिफिट्स देते हैं, उनको कुछ स्पेशल ट्रीटमेंट देते हैं। और वो स्पेशल ट्रीटमेंट, स्पेशल बेनिफिट क्या है वो मैं अपने अगले वीडियो में बताऊंगा। सारी चीजें एक्सपोज करेंगे धीरे धीरे, टेंशन ना लो। बस अभी के लिए इतना समझ जाओ कि अगर कोई ऋतिक भाई के अगेंस्ट में वीडियो बना रहा है ना, तो वो free fire के एम्प्लॉयज के कहने पर बना रहा है, वो अपने मन से नहीं बना रहा है। मैं कसम से बता रहा हूँ भाई, अगर सारे के सारे यूट्यूबर्स मिलकर एक हो गए ना, कसम से इनको रोना आ जाएगा और इनको जवाब देना पड़ेगा कि free fire इंडिया कब आने वाला है। ये लोग ना नाचेंगे, हमारे इशारों पे नाचेंगे, प्लेयर्स के इशारों पे नाचेंगे। लेकिन दिक्कत क्या है ना कि कुछ कुछ यूट्यूबर्स को इन्होंने जो है अपनी साइड कर रखा है और ये लोग जो है ना फेक कंट्रोवर्सीज भी क्रिएट करवाते हैं। ये बात भी मैं बता दूं आप लोगों को, ठीक है। और फेक कंट्रोवर्सीज कैसे क्रिएट करवाते हैं वो भी मैं बताऊंगा अपने अगले वीडियो में। अगली वीडियो में बहुत सारे पॉइंट्स के साथ में अपन लोग आएंगे। अभी तो ये जस्ट ऐसी कैजुअल वीडियो बनाई थी, इसी से ही बहुत सारे लोगों को मिर्ची लग जाएगी। सोचो अगली वीडियो में कितने लोगों को मिर्ची लगेगी, क्या होगा। तो भाई मिलते हैं अगली वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही था। और ये चीज मैं क्लियर कर देता हूँ वीडियो के एंड में, ना मेरे को किसी यूट्यूबर से हेट है, ना मेरे को किसी एम्प्लॉय से हेट है, और free fire से तो हेट है ही नहीं। ये चीज तो सोचना भी मत कभी कि मेरे को free fire से हेट है। और मैं ये बात हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ मैं बोल सकता हूं कि जितने भी यूट्यूबर्स अभी फिलहाल में ऋतिक भाई के सपोर्ट में वीडियो बना रहे हैं ना, उनमें से किसी को भी, और हाँ ऋतिक भाई को भी free fire से कोई दिक्कत है ही नहीं। Free Fire is the best game in the world for us, क्योंकि free fire गेम ने हमारा करियर बनाया है। free fire है तभी हमारा ये सेटअप है, तभी हमारे महंगे महंगे फोन है, आईफोन है, मजे हैं भाई, गाड़ी बंगला है, सब है भाई। free fire है सभी, तभी सब कुछ है। free fire की वजह से ही हमें सब कुछ मिला है, free fire की वजह से ही हमें सक्सेस मिली है। तो हम इस गेम को हेट कैसे कर सकते हैं? दिक्कत है हमें बस उन एम्प्लॉयज से जो इसमें काम कर रहे हैं। और भी बहुत सारी चीजें कवर अप करेंगे काफी अच्छे तरीके से, मजे से, फैक्ट्स के साथ में इनको एक्सपोज करा जाएगा, रोस्ट करा जाएगा।
मजा आएगा अगली वीडियो में, जितना हो सके इस वीडियो को शेयर करो। मिलते हैं अगले वीडियो में, और सपोर्ट की कमी नहीं आनी चाहिए भाई। अगर आप लोग सपोर्ट की कमी ला दोगे ना भाई, तो ये लोग कल भी क्रिएटर्स के सर पे नाचते थे, प्लेयर्स के सर पे नाचते थे, और आगे भी ये लोग क्रिएटर्स के सर पे नाचेंगे, प्लेयर्स के सर पे नाचेंगे, कभी आपकी नहीं सुनी जाएगी। रोते रहोगे कि भाई ई स्पोर्ट्स लाओ, free fire इंडिया लाओ, घंटा कुछ नहीं आने वाला है। तो अभी मौका है, सपोर्ट कर लो कुछ लोगों को। अगर एक्चुअल में ई स्पोर्ट खेलना चाहते हो, गेमिंग में अपना करियर बनाना चाहते हो, कुछ भी अगर आपके मन में पॉजिटिव है गेमिंग को लेके, तो अभी मौका है, सपोर्ट कर लो भाई, वरना बाद में कुछ नहीं रहेगा, बस डिक्टेटरशिप चलेगी इनकी और आपको जो है डिक्टेटरशिप के नीचे रह के ही काम करना पड़ेगा। तो अभी मौका है भाई, यूनिटी दिखा दो। और अभी भी अगर यूनिटी नहीं दिखा रहे हो तो कोई बात नहीं, अगली वीडियो का इंतजार करो, तरीके से सबको लपेटा जाएगा, टेंशन ना लो। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you so much for watching. I know video काफी बड़ी हो गई, मैं सोच रहा था इस वीडियो को मैं छोटा ही रखूंगा, बट कोई ना, मिलते हैं अगले वीडियो में। अगली वीडियो में पॉइंट्स के साथ में आएंगे, काफी तगड़े तगड़े पॉइंट्स रहेंगे, मजा आएगा, बने रहना, बस ऐसे ही सपोर्ट दिखाते रहना। मिलते हैं अगले वीडियो में, टिल then take care, अपना ध्यान रखना, मजे में रहना और बाय बाय।
ਜਿਹੜੇ ਭੱਜ ਨਹੀਂ।